हेलो दोस्तों, साथ आप सही कि मैं चल मैं दोस्तों इस वीडियो में इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के ऊपर बात करेंगे जितने भी फ़र्स्ट सेमेस्टर वाले बच्चे हैं और जिसके पास ये सब्जेक्ट है Communication_in_Everyday_Life। ये सब्जेक्ट जिस भी बच्चे के पास है, चाहे वो B.A प्रोग्राम का हो चाहे वो B.com प्रोग्राम वाला बच्चा हो। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लो, ये रिसेंट का ही क्वेश्चन पेपर है, 10 तारीख का, ठीक है, 10 मार्च का ये क्वेश्चन पेपर है। इन्हीं में से आपके एग्जाम में आने वाले हैं एक दो क्वेश्चन, ठीक है। एग्जाम पैटर्न देख लो किस तरह के क्वेश्चन आते हैं और कौन कौन से क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। और जितने भी बच्चे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, आपकी इसी तरह से हेल्प होती रहेगी जब तक एस में रहोगे, ठीक है। तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, जितने भी नए बच्चे आए हैं एस में और जिन्होंने भी एडमिशन लिया है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, आप लोगों की हेल्प इसी तरह से होती रहेगी जब तक एस में रहोगे। तो क्वेश्चन देख लो कौन कौन से क्वेश्चन है जो आपके एग्जाम में आ सकते हैं, किस तरह का एग्जाम पैटर्न आएगा। तो ये अभी रिसेंट का ही क्वेश्चन पेपर है, 10 तारीख को जो एग्जाम हुआ था, ठीक है। तो यहाँ पे देख लीजिए दोस्तों, 80 नंबर का पेपर आया था, 2 घंटे का टाइम मिला था। आप सभी को क्वेश्चन दिखा देता हूँ किस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाले हैं। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, पहले क्वेश्चन में क्या बोल रखा है, ये थ्योरी बेस्ड क्वेश्चन है। तो इसमें क्या बोला गया है, ये क्वेश्चन आप लोगों को ज़रूर स्टडी करना है, ठीक है, इसके ऊपर आप लोग ज़रूर पढ़ना। तो इसमें क्या बोला गया है, give example of verbal and non verbal communication what according to you can make for effective communication. तो इस क्वेश्चन के ऊपर आप लोग स्टडी ज़रूर करना पहले क्वेश्चन के ऊपर। तो आपका पहला क्वेश्चन हो गया। और दूसरा क्वेश्चन दोस्तों, ये पैसेज दे रखा है दूसरे क्वेश्चन में, ठीक है। तो दूसरे क्वेश्चन में पैसेज आएगा आपके। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों, ये पैसेज है आप सभी का, ठीक है, इसी में से आप सभी को क्वेश्चन के आंसर देने हैं। तो ये आपका पैसेज है, ये सेम पैसेज भी आ सकता है या दूसरा पैसेज भी आ सकता है, बट पैसेज ज़रूर आएगा आपके एग्जाम में, ठीक है, जिनका भी कल एग्जाम है। तो ये उसका आगे का है, ठीक है। नीचे ये क्वेश्चन दे रखे हैं, पैसेज में से ही आपको आंसर देने हैं इनके। तो वो दोस्तों दूसरा क्वेश्चन कंप्लीट हो गया, ठीक है। ये तीसरा क्वेश्चन है आपका, ये चौथा है, ये पांचवा है, ठीक है। पांच क्वेश्चन आए हैं, तो पांच क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे गए हैं। पांच में से चार क्वेश्चन आप सभी को अटेम्प्ट करने हैं, एक क्वेश्चन 20 नंबर का दिया गया है, ठीक है। अब तीसरे क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, राइट ए समरी, आपको समरी लिखनी होगी, ठीक है, पैसेज में से। तो वो आपका तीसरा क्वेश्चन हो गया, ठीक है। चौथे क्वेश्चन में देखिए क्या बोला गया है, ऐसे लिखना है आप सभी को, ठीक है, किसके ऊपर, social media and fake news, ठीक है, आप सभी को इसके ऊपर ऐसा लिखना है, social media and fake news, तो इसके ऊपर लिख लेना। फिर राइट है लेटर, आपको लेटर लिखना होगा। तो ये पांच क्वेश्चन आए मुश्किल से, तो यही आप सभी को लिखने होंगे, ठीक है। तो आप लोग ये क्वेश्चन देख लेना, यही क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, एक दो क्वेश्चन जरूर है कल के एग्जाम में आ सकते हैं। तो जितने भी बच्चे हैं इन्हीं क्वेश्चन के ऊपर स्टडी कर लेना। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करना, शेयर करना और दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना। जब तक एस में रहोगे इसी तरह से आप सबकी हेल्प होती रहा करेगी, ठीक है। तो ये पांच क्वेश्चन है नॉर्मल से, ज़्यादा हार्ड भी नहीं है, एक क्वेश्चन 20 नंबर का है, तो आप लोग देख लेना दोस्तों, ठीक है, आराम से कर लोगे, पैसेज कर लेना। और पहला क्वेश्चन जरूर आप लोग कम्युनिकेशन वाला जरूर स्टडी करना। तो ये।